नमस्कार, यूनिवर्सल नीज में आपका स्वागत है मतुरा थाना हाईवे शेत्र में एक निवारी फैक्टरी में आग लग गई आग लगने के कारण लाखों का माल हुआ जलकर राख और अभी भी पता नहीं लग सका है कि आग लगी कैसे मतुरा के थाना हाईवे शेत्र स्थित इंडस्ट्रियल एरिया में उस वक्त हड़कम मज गया जब एक फैक्टरी से धुआ उठने लगा धुएं को देख आसपास के लोग घटना स्थलकी और दोड़े लेकिन जोर जोर से उठने वाला धुआ मतुरा के थाना हाईवे शेत्र स्थित इंडस्ट्रियल एरिया में उस वक्त हड़कम मज गया जब एक फैक्टरी से धुआ उठने लगा धुएं को देख आसपास के लोग घटना स्थलकी और दोड़े लेकिन जोर जोर से उठने वाला धुआ आग में तब्दीर हो गया और धीरे धीरे आग ने विक्राल रूप ले लिया जिससे इंडस्ट्रियल एरिया में अफरा अफरी का महौल मच गया आनन फानन में फायर बिगेट को सूचना दी गई आग की सूचना पाकर दमकल की कहीं गाड़िया मौके पर पहुँच गई और आग को बजाने का प्रयास करने लगी लेकिन दो गंटे की मशकत के बाद दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबो पा लिया लेकिन आग बजाने से पहले ही फाकरी में रखा लाकों का माल जलकर राक हो चुका था घट्ना के बारे में जानकारी देते हुए दमकल के अधिकारी ने बताया कि एक इंड़स्ट्रियर एरिया में निवार की फाकरी में आग की सूचना मिलते ही अधिकारी में आग काब पा लिया था अब सिती सामाने है यह आग कैसे लगी इसके कारणों का भी पता लगा जा रहा है लेकिन फैक्ट्री संचालक के पास भी आग से बचने का कोई भी साधन फैक्ट्री में मौजूद नहीं अधिकारी में मौजूद नहीं है और जबी जान की जाएगी है तो आख उजाले में लग रहे हैं आख उजाले में मौजूद नहीं